हेलो स्टुडेंट्स आज हम करेंगे टोपिक क्रोप प्रोडक्शन्स फसल का उत्पादन कैसे होता है फसल बोने से लेकर उसके जर्मिनेटिंग तक इरिगेशन तक और लास्ट उसको काटने तक एकठा करने तक उसको हम डीटेल में पढ़ेंगे इन ओर टो फीड ए लार्ज पॉपिलेशन क्रोप और ग्रोन होने लार्ज स्केल मारी पॉपिलेशन बोजद है उसकी नीड को कम्प्लीट करने के लिए क्रोप्स को जदा से जदा करें लार्ज स्केल में उगाने की जुट है जो बार-बार हम ग्रोप करते हैं क्रोप्स को फुरी साल के लार्ज स्केल पे वह क्या कहलाता है एग्रिकॉल्चर क्रीशी इसके डिफरेंट डिफरेंट स्टेजी जाती है ग्रोप प्रोडक्शन की अलग लग इसके स्टैप आएंगे पहले जो फसल का उत्पाद है उसमे स्टार्टिंग में क्या करते और एंट तक क्या क्या इसका प्रोशीजर वाता है उसके अलग लग स्टेजी को हम बढ़ेंगे इस सबसे फ़र्स्ट पोईंट आता है प्लॉइंग सबसे पहले खेट के अंदर क्या है फ्लोइंग करते हैं यह टेक्टर के दिखा रहा है इससे फ्लोइंग करते हैं फिल्ड के अंदर खेट के अंदर सबसे पहले क्या देखते हैं the kind of soil suitable for the crop should be first selected सबसे पहले हमें यह स्लेक्ट करना है कि soil की kind कैसी है जो क्रोप के लिए suitable हो यानि कि मित्टी कैसी है जहां पर हम जो भी बोरे जैसे की जवार बाजरा मक्का गियूंग कोई भी क्रोप अगर हम प्रोडक्शन करवा रहे हैं तो उससे पहले हमें यह स्लेक्ट करना पड़ेगा मित्टी कैसी है then the soil should be loosened over the entire field to make it airy and porous उसके बाद लोजन थोड़ी सी मिट्टी के है मिट्टी के अंदर क्या है अच्छे से जो airy भी हो जाए वो पूरस भी हो जाए बार बार उसके अंदर प्लॉइंग की जाती है या फिर इसको जैसे बोलते प्लाव मारे जाता है तो उसके है मिट्टी अच्छे से airy सांस लेसके और पोरस बंच के उसके बाद मैन्योरिंग करते हैं पिक्चर में दिखाए हुआ खाट डालते हैं इट इस डन बाइडिंग कंपोस्ट और केमिकल फर्टिलाइजर्स खाट डालते हैं या फिर कुछ केमिकल फर्टिलाइजर्स चोप के उपर आते हैं जो रिया जैसे सूपर फोस्पेट उनको डालते हैं ताकि जो सोईल की फर्टिलीटी है वो इंक्रीज हो सके रुप जाओ अक्षमता जो है मिट्टी की वो बढ़ सके इ सबसे पहले जो सीड लेते हैं वो हैल्दी हो फिल और रेडी करने की बाद उसके अंदर सीड को हम बहुत हैं दा सीड नोट सोन झूट टू टीप इन दा स्वेल के अंदर बिल्कुल डीप में नहीं हमें वह नहीं है ठू क्लोज टू इच अदर नहीं बिल्कुल पास पास में जो अगर पास पास में सीड को करेंगी तो कॉंपीटिशन होगा एर वाटर से लाइट के लिए इसलिए बीज को क्या है दूर दूर हम बहुते हैं उसके बाद फोर स्टाइप आता है इरिगेशन शिचाई पानी की जूरत होती है बीज को बोनी के बाद उसको इरिगेशन से पिक्चर में दिखाया इस ताइप से में क्यासी चाहिए करनी है वो एक राइट टाइम पर करनी है कब फॉर इकजांपल जैसे वेन शीड्स स्टार्ट जर्मिनेटिंग चेंज इंटू सीड्लिंग जब इस टैम पे राइट अमांट ओ वाटर की रिक्वाइर्मंट होती है फिल को फिल्ड नीड्स टू बी वाटर प्रोपर ली फिल्ड को खेत को कहें पानी देने की कहें प्रोपर्ली जरूत पड़ती है इसको हम स्टेप आइज अच्छे से लेंड करना क्रोप प्रोडुक्श यह नहीं है कि स्टेप पहले आ गया मैनोरिंग बाद में आ गया इसकी सीरीज है स्टेप है जैसे प्लोइंग फिर मैनोरिंग फिर स्टेप फिर इरिगेशन